देखो बात करते हैं हम naming of GI, naming of GI हम दो तरह से बात करते हैं। एक ट्रेडिशनल मेथड, ट्रेडिशनल जो पहले चला था ना ट्रेडिशनल शुरुआत में, लेकिन उसकी दिक्कत क्या आती है, जो भी कोई ट्रेडिशनल आता है वो है ना कुछ ही लिमिटेशन हो जाती है, कुछ तक ही करता है। फिर उसके बाद आईयूपीएसी। ट्रेडिशनल हमारे दो थे, एक ये था सिस ट्रांस और एक था हमारा क्या था, syn anti. Very good, syn anti. तो सिस ट्रांस जनरली वहां यूज किया था भाई दो ग्रुप एक जैसे हों, जैसे यहाँ पर सी एच थ्री है, सी एच थ्री है, दोनों एक जगह हैं, एक तरफ हैं, तो इसको सिस नाम दे दिया, और अगर अपोजिट है तो इसको क्या नाम दे दिया, ट्रांस। तो इसको क्या नाम दे दिया, ट्रांस। इजी था, कोई दिक्कत नहीं थी। लेकिन दिक्कत ये है कि चारों ग्रुप अलग अलग हो, दो इसके अलग हो, दो इसके अलग हो, फिर क्या करोगे, फिर तो ये कर नहीं पाओगे। तो इसकी बहुत बड़ी लिमिटेशन ही यही थी। फिर उसके बाद वैसा ही सिन और एंटी था, नाइट्रोजन है, डबल बॉन्ड नाइट्रोजन है, यहाँ पर एच और यहाँ पर एच, नाइट्रोजन के लिए खास तौर पे था लोन पेयर यहाँ, तो इसको सिन, वही सिस की जगह सिन हो गया, और अगर नाइट्रोजन में लोन पेयर अपोजिट जा रहे थे तो इसका नाम क्या दे दिया, एंटी। कोई ज़्यादा खास दिमाग लगाना जरूरत नहीं पड़ी, सिन, एंटी, सिस और ट्रांस। अब बात आती है आईयूपीएसी की। आईयूपीएसी को ये प्रॉब्लम पहले दिन समझ में आ गई कि भाई हमें ऐसे ही बनाना है जो सबके लिए लगे, तो उसने अपने आप में रूल बनाया। क्या यूज बनाया, पहला पॉइंट ई और जेड। तो ये नाम था जुका सुमेन, ऐसे ही कुछ नाम था, जर्मन है। और तो जेड का मतलब मैं अपनी लैंग्वेज में समझाता हूँ, जेड कैसा दिखता है, अपोजिट ऐसे चलता है। तो जब ई बन रहा हो सेम डायरेक्शन में हो, सेम डायरेक्शन यानी सीनियर प्रायोरिटी, यानी सीनियर जो है, तो सीनियर जो है senior group in same direction तो जेड, और जब सीनियर ग्रुप अपोजिट डायरेक्शन में, इन अपोजिट डायरेक्शन तो ई। कोई ज्यादा दिमाग लगाना ही नहीं है। यानी फॉर एग्जांपल अगर आपके पास ऐसा कोई आएगा तो ये किस तरह का बन रहा है? ई सेम डायरेक्शन में। ई बन रहा हो तो आंसर जेड और जेड बन रहा हो तो ई। ई जैसा बन रहा है ना, तो आंसर क्या होगा ये? जेड। और अगर ऐसा है कोई एग्जांपल तो ये क्या होगा? जेड जैसा बन रहा है तो ये क्या हो जाएगा आंसर? ई। तो जब जी जेड बन रहा हो तो ई, ई बन रहा हो तो जेड। आप अपने लैंग्वेज में लिख रह सकते हैं। ई बनता है तो जेड और जेड बनता है तो जेड बने तो ई। बहुत इजी है, कंसेप्ट्स में कहीं कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। जेड बने तो ई, ई बने तो जेड। कोई समझ में आया? हाँ, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा सीनियर ग्रुप कौन सा है? तो सीआईपी रूल क्या डिसाइड करता है सीनियरिटी? आप सीनियरिटी कैसे डिसाइड करते हो? पहला पॉइंट, इसने कहा ये इस बात पर डिपेंड नहीं करता कि ग्रुप में कितना एटम है, इस पर डिपेंड करता है फर्स्ट एटम कौन है, बाद में कौन आया उससे मतलब नहीं है, पहले कौन आया। यानी इसने ये कह दिया first impression is last impression. तो अगर आपके बाद फर्स्ट एटम से ट्राई होगा, फर्स्ट एटम एटॉमिक वेट, सही है, फर्स्ट एटम का एटॉमिक वेट, सही है, कोई डाउट नहीं है। फिर उसके बाद अगर फर्स्ट एटम टाई हो गया, मेरे पास कार्बन तुम्हारे पास कार्बन, तो फिर कैसे करेंगे? तो फिर सेकंड एटम जो सेकंड यानी बीटा पोजीशन पे है, सेकंड एटम, और सेकंड एटम में भी ट्राई हो गया, थर्ड एटम, हम जाते जाएँगे कहीं तो टाइप हमारा टूटेगा। और अगर सब कुछ सेम आ गया तो इसका मतलब मामू बना रहा है वो एक ही ग्रुप है, और सिस ट्रांस मतलब वो ज्योमेट्रिकल ISOMERISM शो ही नहीं कर रहा। लेकिन फिर भी कुछ फास्ट पॉइंट जो हमारे क्लियर करने चाहिए, जैसे अगर आपके पास आइसोटॉप्स हैं तो किसका वेटेज ज्यादा रहेगा इन केस ऑफ आइसोटॉप्स? आप अच्छे से जानते हो हाइड्रोजन, ड्यूटेरियम, ट्रिटियम में किसका मास ज्यादा है? ड्यूटेरियम। ट्रिटियम को ज्यादा सीनियर मानेंगे। और हाइड्रोजन से पहले कौन आएगा? Lone pair.
लोन पेयर की पोजीशन तो हाइड्रोजन से पहले भी आएगी क्योंकि एटॉमिक वेट कितना है, जीरो, लेकिन वो उसका आइसोटॉप नहीं है, बस सिर्फ समझाने के लिए लिख दिया वहां। दूसरा पॉइंट, अगर हम बात करें डबल बॉन्ड, सिंगल बॉन्ड से ज्यादा प्रायोरिटी डबल बॉन्ड की होगी और डबल बॉन्ड से ज्यादा प्रायोरिटी ट्रिपल बॉन्ड की होगी। ऐसा क्यों? क्योंकि इसको अपन ऐसे ट्रीट करते हैं, सी ये तोड़ के इस जगह भी सी लगेगा, इस जगह भी लगेगा, समझ रहे हैं? जबकि यहां पर इसको तोड़ेंगे तो तीन, दो सी इसके पास, दो सी इसके पास, बाकी जो चल रहा है वो तो है ही। ऐसे सोचते हैं। ये कुछ पॉइंट है, जनरली सिंगल बॉन्ड से ज्यादा डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड से ज्यादा ट्रिपल बॉन्ड। कुछ समझ में आया मैं क्या कहना चाहता हूँ? बस खत्म। तो ये पॉइंट्स अगर आपके दिमाग में है तो आप फटाफट कर दोगे। एग्जाम्पल मैं देख लेता हूँ आप सीनियरिटी कैसे डिसाइड करेंगे, प्रैक्टिस ज़्यादा अच्छे से समझा देगी। ये दो तीन पॉइंट्स है जो आप फटाफट कर सकते हैं, लिखें।